अस्सलाम वालेकुम dear learners, how are you all? Hope you are doing well. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ English कंपलसरी का सब्जेक्ट, ठीक है। ये BA BSc दोनों के लिए, यानी ADA ADS सबके लिए है, क्योंकि ADA ADS का पेपर अब साथ होता है, पहले अलग हुआ करता था बट अब साथ होता है। तो ये मैं डिटेल्ड वीडियो बता रही हूँ आपको, सही है। इसमें आपको हर चीज़, आपके हर सवाल का जवाब होगा, डिटेल्ड वीडियो है, तो इसलिए इसको ध्यान से देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। इसमें कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताऊंगी, तो आपने कुछ भी मिस नहीं करना, लास्ट तक देखना है, ठीक है। पेंसिल, पेपर, पेन लेके बैठ जाइए और जो मैं पॉइंट बता रही हूँ वो अपने पास लिख लीजिए। बहुत दफ़ा ऐसी चीज़ें होती है जो हमें पता तो होती हैं, लेकिन जिस वक्त हम पढ़ने बैठते हैं, याद करने बैठते हैं या पेपर देने बैठते हैं, तो हम उस चीज़ को, हमारे दिमाग से वो चीज़ निकल जाती है, हम भूल चुके होते हैं, ठीक है। तो अपने पास एक नोट बना लें, जो मैं बता रही हूँ आपको पॉइंट्स, टिप्स, वो अपने पास नोट डाउन कर लेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। और जब आप पढ़ने बैठे हैं, याद करने बैठे हैं, वो नोट वाला पेपर अपने सामने रख के बैठिएगा ताकि आपको याद करने में आसानी हो, ठीक है। ये वीडियो किस बारे में है? ये वीडियो इस बारे में है कि आप कम टाइम में English की अच्छी तैयारी कैसे कर सकते हैं। मुझे पता है यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको बिल्कुल English नहीं आती, जो English को लेके बहुत परेशान है, घबरा रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, कहाँ से करें, कैसे करें, टाइम बहुत कम है। तो इंशाल्लाह मैं आपके ये इस मसले का तो हल आपको बता दूंगी, ठीक है। बट ये है कि करना आपने, ठीक है, मेहनत आपने करनी है। English ऐसा सब्जेक्ट है कि इसके लिए पूरा एक साल भी कम है तैयारी के लिए, लेकिन अब जब आपने साल भर पर तैयारी नहीं की और अब बमुश्किल दस बारह दिन पंद्रह दिन रह गए, इसमें अब आपने ज़्यादा करना है, यानी आपने टू हंड्रेड परसेंट देना है अपना, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा, मैं जो बता रही हूँ वो अपने पास नोट डाउन कर लें और उसको अपनी प्रैक्टिस में शामिल रखिएगा, ठीक है। प्रैक्टिस मीन्स के रोजाना करना है आपने, सही है। अच्छा, सबसे पहले, इससे पहले कि कोई कहे कि मुझे वीडियो क्लियर नहीं हो रही, तो भाई वीडियो के लिए आप क्वालिटी ऊपर, वीडियो क्वालिटी सही कर लीजिए, ऊपर सेटिंग का व्हील होगा, वहाँ जाइए, वहाँ क्लिक कीजिए और अपना वीडियो क्वालिटी लिखी हुई होगी उस पर क्लिक करेंगे, उसके नीचे एडवांस पे क्लिक करेंगे और वहाँ बहुत सारे नंबर लिखे हुए आएंगे, तो जो सबसे बड़ा नंबर होगा उस पर क्लिक कर लीजिएगा तो आपकी वीडियो बहुत अच्छी क्वालिटी की आ जाएगी, ठीक है। अब आ जाते हैं आपके पेपर की तरफ। सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगी पेपर English का syllabus, ठीक है, जो एच ई सी वालों की तरफ से English का syllabus अप्रूव्ड है। जब तक आपको ये नहीं पता होगा कि syllabus में क्या है तब तक आप पेपर की तैयारी नहीं कर सकते, ठीक है। जिस तरह हम बचपन में एग्जाम देते थे तो सबसे पहले हमारे पास syllabus ही आता था ना, उससे देख के हम पेपर की तैयारी करते थे, तो इसलिए मैं आपको सबसे पहले syllabus बता रही हूँ, ठीक है। अपने पास पास पेपर खोल के रख लीजिए, ठीक है। तो पास पेपर भी आपने देखने हैं, इसके बाद में पास पेपर दिखाऊंगी आपको, और पेन पेपर पेंसिल लेके बैठ जाइए ताकि आप जो मैं पॉइंट बता रही हूँ वो अपने पास नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। जी स्टूडेंट्स, ये है आपका syllabus बाय एच ई सी, ठीक है। B S first year, B S and B A same होता है। English कंपलसरी का ये फर्स्ट ईयर का आपका कोर्स आउटलाइन है, ठीक है, syllabus है। इसे कोर्स डिस्क्रिप्शन तो नहीं बताती मैं आपको, जल्दी से कोर्स कंटेंट बता देती हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि आपसे एग्जामिनर आखिर पेपर में चेक क्या करना चाह रहा है, ठीक है। आपसे आपकी किस सलाहियत को चेक करना चाह रहा है। जब आप पेपर करते हो, आप तैयारी तो अपनी पूरी करके जाते हो, टू हंड्रेड परसेंट करके जाते हो, लेकिन जब आप पेपर करके आते हो और जब रिजल्ट आता है तो आप लोग कहते हो हमने तो इतना अच्छा पेपर किया था, हमारे मार्क्स अच्छे नहीं आए। या फॉर एग्जाम्पल अगर कोई खुदा ना खास्ता फेल हो जाता है तो वो यही कहता है कि हमने तो पेपर बहुत अच्छा किया था, फुल अटैम्प्ट किया था, लेकिन हमारे पेपर मार्क्स ऐसे, ऐसे नहीं आए। तो उसकी वजह ये होती है कि एक्चुअली आपको पता ही नहीं होता कि ये एग्जामिनर जो है वो आपसे चेक क्या करना चाह रहा है, ठीक है। वो आपका असल इम्तिहान किस चीज़ का है, वो कौन सी सलाहियत आपके अंदर देखना चाह रहा है। आप तो ऐसी छाप के आ जाते हैं आंसर, बट एक्चुअली आपको जब पता होगा ना कि आपके अंदर क्या सलाहियत देखना चाह रहा है, तभी आप वो चीज़ एग्जैक्ट उसको चेकर को दे सकोगे कि हाँ जी आपने ये पूछा है, ये लीजिए आपका जवाब, ठीक है। तो देखिए कोर्स ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। To enable student to identify main topic sentences, यानी वो आपके अंदर देखना चाह रहे हैं कि आप मेन टॉपिक ढूंढ सकते हैं, लाइक पैसेज का, चैप्टर का मेन टॉपिक आपको समझ आ रहा है, और मेन टॉपिक के फिर टॉपिक सेंटेंसेस जो मेन है, जो रेलेवेंट है, ठीक है। दूसरी चीज, to teach them to use effective strategies while reading text. अब रीडिंग टेक्स्ट में कुछ स्ट्रेटजीज होती हैं, कुछ चीज़ें हमें आइडेंटिफाई करनी होती है, वो आगे चल के आपको पता चलेगा। नेक्स्ट है to acquaint them with cohesive devices and their function in the text. अच्छा, कोहेसिव डिवाइसेस का हमारे syllabus से ताल्लुक नहीं, हमारे पेपर में एज सच कोई चीज़ नहीं आती, इसलिए मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर रही, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं कोर्स कंटेंट की तरफ। रीडिंग स्किल्स में आपके उन्होंने क्या देखना है, उन्होंने देखना है identify main idea and topic, वही चीज़ जो मैंने बताई है आपको। Next, skimming, scanning, inference, find specific general information quickly, यानी पैसेज पढ़ के सबसे पहले आप स्पेसिफिक उसकी जनरल इंफॉर्मेशन निकाल सकें कि उसमें पहले तो उसका मेन आइडिया क्या है, किस बारे में है, दूसरा उसमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है उस पैसेज में, ठीक है। तीसरा, distinguish between relevant and irrelevant information, यानी उस पैसेज में कौन सी ज़रूरी बात है और कौन सी गैर ज़रूरी बात है जिसको हम अगर अवॉइड भी करते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये पहचानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये आप आगे चल के जब समरी करते हैं पैसेज की तो उसमें आपके बहुत काम आता है। नेक्स्ट है recognize and interpret cohesive device. Cohesive device का कोई सवाल नहीं आता हमारे पेपर में, इसलिए उसको रहने देते हैं। Distinguish between fact and opinion. कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, कुछ पैसेज ऐसे आते हैं जो फैक्ट ओपिनियन पे बेस्ड होते हैं। फैक्ट यानी कि मुशाहिदात पे मबनी होता है, जो रिसर्च करके एक चीज़ फैक्ट निकाल ली जाती है उस पर बात होती है। और ओपिनियन वो होता है जो हमारा नज़रिया होता है। अब वो नज़रिया सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है, उसके पीछे कोई रिसर्च हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, ठीक है। तो अक्सर ऐसे टॉपिक भी आते हैं जो फैक्ट ओपिनियन पे बेस करते हैं, तो वो भी हमें पता होना चाहिए कौन सी बात फैक्ट है और कौन सी बात ओपिनियन है, ठीक है। ये पहचानना ज़रूरी है। Next, guess the meaning and unfamiliar words using text clues. Meaning आते हैं, आपको पता है कॉम्प्रिहेंशन में अगर आप अभी पास पेपर खोल के बैठे हुए हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि वहाँ सवाल लाजमी आता है एक मीनिंग का, ठीक है। लेकिन एक गलती हर कोई करता है, वो क्या करता है, जब वहाँ लिखा हुआ आता है कि इस वर्ड का मीनिंग ढूंढिए, तो वहाँ सवाल कोई सही से नहीं पढ़ता। सवाल में लिखा होता है कि पैसेज में से इसका फेमिलियर वर्ड ढूंढे या इसकी मीनिंग जैसा कोई वर्ड पैसेज में से ढूंढ के निकालना है। आप लोग उसकी मीनिंग वो लिख देते हैं जो आपने कभी कहीं डिक्शनरी वगैरह में पढ़ी हो या बचपन में याद की हो, वो मीनिंग उसके आगे लिख के आ जाते हैं जो कि गलत होती है। वो आपको कह रहा है सवाल, मतलब जो एग्जामिनर है उसने सवाल दिया है कि पैसेज में से आप इस वर्ड का मीनिंग ढूंढ के लिखें, जो पैसेज में वर्ड है वही लिखना है, अपनी तरफ से नहीं लिखना, भले आपने सही लिखा उसका मीनिंग, लेकिन उसे पैसेज में से चाहिए, ठीक है। तो ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं और वो एक दो नंबर का तो सवाल होता है, ज़्यादा से ज़्यादा तीन नंबर का, तीन वर्ड्स होते हैं या चार वर्ड्स होते हैं, तो वो आप फिर देख लें, दो तीन नंबर भी बहुत अहमियत रखते हैं। नेक्स्ट है use the dictionary for finding out meanings and use of unfamiliar words. ये डिक्शनरी आप क्लास में यूज़ कर सकते हैं, पेपर में यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि पेपर में अलाउ नहीं है, ठीक है। ये उसी मीनिंग में आ जाता है जो हम आ, पेपर में जो हम गेस the meaning करते हैं, पैसेज में से मीनिंग निकालना होता है। जब आपने पहले प्रैक्टिस की होगी डिक्शनरी से मीनिंग फाइंड करने की तो वो चीज़ आपको आती होगी, ठीक है। नेक्स्ट है practice exercises of every above mention aspect of reading, यानी आपकी बुक में जितने भी रीडिंग पैसेज दिए हुए, चैप्टर्स दिए हुए, उनकी जब आप आगे की एक्सरसाइजेस की प्रैक्टिस करेंगे तो ये तमाम चीज़ें आपकी प्रैक्टिस में आ जाएंगी। इसका मतलब आपको बुक के तमाम चैप्टर्स की जो उसमें जो क्वेश्चन आंसर एक्सरसाइजेज हैं वो करने की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, तभी आपको ये पैसेजेस कॉम्प्रिहेंशन वाले करने आएंगे। नेक्स्ट थिंग,
जी, अब चलते हैं राइटिंग स्किल्स की तरफ। राइटिंग स्किल का मतलब लिखने की सलाहियत।
ठीक है, parts of speech. Parts of speech क्या है, क्यों है, वो आप उसकी एक वीडियो ऑलरेडी मेरे इसी चैनल पे मौजूद है, उसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वो आप देख लीजिएगा। What is parts of speech आपको समझ में आ जाएगा। Phrases, clause and sentence structure, ये भी आपके ग्रामर का ही हिस्सा है और ये कैसे है वो मैं आपको अभी बताती हूँ। कंबाइनिंग सेंटेंसेस, ये भी आता है आपके पेपर में। टेंसेज, मीनिंग, यूज मॉडल्स, अच्छा टेंसेज अलग आते हैं, टेंसेज के मीनिंग नहीं आते, अब वही मीनिंग हमारे उसमें आ जाते हैं, आपके कॉम्प्रिहेंशन में आ जाते हैं। यहाँ ग्रामर में मीनिंग का कोई काम नहीं है, बट टेंसेज आते हैं। और use modal verbs, modal verbs अब आप लोगों ने देख ही लिया होगा पास पेपर में, तो मॉडल वर्ब्स भी आते हैं। Use of active and passive voice आपको पता ही है, तो आता ही आता है हमेशा। Reported speech, indirect indirect speech जो होती है वो भी आती है आपके पेपर में। Writing good sentences, error free writing, paragraph writing with topic sentence, ये तीनों चीजें एसे में हमारे आ जाती हैं। एसे, लेटर राइटिंग और जो आपका डब्ल्यू एच क्वेश्चन वाला सवाल है उसमें ये तीनों चीजें देखी जाती हैं। यानी आपको अच्छा सेंटेंस बनाना आना चाहिए, एरर फ्री राइटिंग आनी चाहिए जो हमारे एसे में होती है, पैराग्राफ राइटिंग जो टॉपिक वाइज होती है वो होती है, और लास्ट है समरी राइटिंग, ये भी आपके पैसेज में आपके कॉम्प्रिहेंशन में समरी आती है, तो ये भी उस चीज में आ जाता है, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया है कि टीचर ने आपका क्या चीज चेक करनी है, सही है। Note teachers need to include practice activities, exercises, worksheet. देखिए ये ये भी बता रहे हैं कि आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे कोई भी चीज़ आप नहीं सीख सकेंगे। ये एक्चुअली है ज़बान, ठीक है, ये सब्जेक्ट है ज़बान। जैसा हम उर्दू ज़बान क्योंकि हम बोलचाल में यूज़ करते हैं तो वो हमारी प्रैक्टिस में बचपन से शामिल होता है, इसलिए हमें उर्दू कभी मुश्किल लगी नहीं। English क्योंकि हमारी ज़ाहिर है बोलचाल का हिस्सा नहीं है, इसलिए हमें मुश्किल लगता है। तो इसको आसान बनाने के लिए सबसे आसान तरीका है आप इसको रोज़ाना की प्रैक्टिस में रखें, हर चीज़ की प्रैक्टिस कीजिए। जिस तरह कॉम्प्रिहेंशन का मैंने बताया, रोज़ाना आप कॉम्प्रिहेंशन कीजिए, बुक में चैप्टर है, एक एक चैप्टर रोज़ाना की प्रैक्टिस कीजिए, उसके सवाल जवाब देखिए, उसकी एक्सरसाइजेस देखिए, उसके वर्ड्स मीनिंग निकालिए। ये आपकी प्रैक्टिस में रहेगा तो आपको वो सॉल्व करने की आदत हो जाएगी। इसी तरह ग्रामर की एक एक चीज़ रोज़ाना उठाइए और उसको एक चीज़ को एक दिन में कर लीजिए और फिर उसकी प्रैक्टिस रोज़ाना शामिल कीजिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल टेंसेज है, ठीक है, सबसे मुश्किल सबको लगते हैं टेंसेज, लेकिन एक्चुअली मुश्किल नहीं है टेंसेज। टेंसेज की प्रैक्टिस कैसे कर सकते हैं आप? पहली चीज़, टेंसेस को डिवाइड कर लें तीन हिस्सों में, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, ठीक है। एक दिन बैठ के आप सारे प्रेजेंट टेंस की टेंसेस याद कर लीजिए। कहाँ से याद करेंगे? कोई पुरानी बुक होगी आपके पास, कोई बचपन की बुक्स होंगी, उसमें टेंसेस होंगे class seven eight nine ten, या किसी छोटे बहन भाई की बुक होगी, कुछ भी कहीं से कुछ निकल जाए घर में अगर तो ठीक है, नहीं है तो आपके पास नेट अवेलेबल है, सर्च कर लें, गूगल पे लिखें टेंसेस या एक्सरसाइज फॉर प्रेजेंट टेंसेस, या आप यूट्यूब पे सर्च करें how to learn tenses, how to improve tenses, वहाँ आपको ढेरों ढेर वीडियोस मिलेंगी। उसमें से आपको जो समझ में आए वो सुन लीजिए, जिस बंदे की बात समझ में आ रही हो वो देख लीजिए। पहले एक दिन प्रेजेंट पर करें फोकस, ठीक है, प्रेजेंट टेंस कर लीजिए। अच्छा, प्रेजेंट टेंस में क्या होता है? प्रेजेंट टेंस में आगे चार चीजें होती हैं। एक होता है इंडेफिनाइट सिंपल टेंस, दूसरा होता है कंटिन्यूस, तीसरा होता है परफेक्ट, चौथा होता है परफेक्ट कंटिन्यूस, ठीक है। ये चार चीजें प्रेजेंट में भी होती हैं, पास्ट में भी होती हैं, फ्यूचर में भी होती है। तो यानी आपने एक दिन प्रेजेंट को करना है, प्रेजेंट की ये चारों चीजें सीख लेनी है और उसकी फिर एक्सरसाइजेस को उस दिन प्रैक्टिस में रखना है आपने, और वो रोजाना के प्रैक्टिस में रखिएगा। दूसरे दिन पास्ट टेंस देख लीजिए, पास्ट टेंस की ये चारों जो एस्पेक्ट्स हैं इसको देख लीजिए और इसकी फिर एक्सरसाइजेस सॉल्व कीजिए, ठीक है। वो भी आपको नेट पे आराम से मिल जाएंगी एक्सरसाइजेस, कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, आपको पिक्चर फॉर्म में भी मिल जाएगी। बहुत सी वेबसाइट्स ऐसी हैं जो बच्चों की हैं वैसे तो वेबसाइट्स, लेकिन अगर उधर आप अपने आ, मतलब अकाउंट बनाते हो तो वहाँ आप सॉल्व करके सबमिट कर सकते हो और वो आपको उसको चेक करके आपको मार्क्स तक देते हैं, तो आपको पता चल जाता है आपने क्या सही किया क्या सही नहीं किया, ठीक है। वो आपकी करेक्शन भी कर देते हैं। तो ऐसी भी वेबसाइट्स बहुत हैं। बाकी आप टेंसेस के बाद आप दूसरी चीज़ें देख लें, जैसे प्रपोजिशन होगी, आर्टिकल्स हो गए, आपके डब्ल्यू एच क्वेश्चन हो गए, व्हाटएवर, वो हम आगे चल के आपको पेपर पैटर्न जब बताऊंगी तब मैं आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करूंगी। बट आप एक एक दिन एक एक चीज़ करेंगे तो इंशाल्लाह इन दस बारह दिनों में आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी अगर आप इसको रोज़ाना की प्रैक्टिस में रखेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाता है आपका रिकमेंडेड बुक्स। कौन सी बुक्स जो हैं वो रिकमेंड की गई हैं आपके आ, इसकी तरफ से, एच ई सी की तरफ से। बुक्स के नाम है, ठीक है, ऑक्सफोर्ड की बुक्स है, मैं अभी आपको उसकी पिक्चर दिखाती हूँ।